और इस बीचे खबर अजर्बाइजान से भी अजर्बाइजान की सेना से की युद्धा भ्यास का वीडियो सामने आया है वार एक्सरसाइज का ये वीडियो सामने आया है अपनी सेना की ताकत बढ़ाने में लगाया अजर्बाइजान अजबेजान की सेना लगी इंटरनेशनल इफेस 2022 में हिस्सा और इफेस 2022 जून में टर्की में आयूजित किया जाएगा कई देशों की सेना इसमें हिस्सा लेगी नागोर्नो कारवाग की जमीन के लिए फिर से आमने सामने आ चुके अजबेजान और आर्मेनिया सरकार ने तै कि दोनों देशों के राष्ट्रे अजबेजान बहुत जल्द ब्रिसल्स पे बैट कर विवाद सुलचा लेंगे लेकिन मैदान में कुछ औरी चल रहा है मैदान में अजबेजान की सेना पसीना बहा रही है आर्मेनिया पर तासा हमला करने के फौरण बाद अजबेजान आर्मेनिया को खुली चुनोती दे रहा है अपनी सेना की ताकत बढ़ा रहा है दरसल अजर्बैजान की सेना जून में तुर्की में EFES 2022 युद्धाव्यास में हिस्सा लेने जा रही है ये उससे पहले की तैयारी है रूस के साथ युक्रेन में चल रही जंग के बीच आर्मेनिया और अजर्बैजान के बीच फिर से विवाज शुरू हो गया था कुछ दिन पहले अजर्बैजान की सेना ने आर्मेनिया के पारुक गाउं में धावा बोल दिया था और अजरी सेना ने आर्मेनिया के सैनिकों पर हमले भी किये थे नागोर्नुकाराबाग की जमीन पर कबजा करने के लिए 15 महिने पहले अजर्बेजान और आर्मीनिया के बीच करीफ 37 दिन तक जंग चली थी रूस के दखल के बाद दोनों देशों के बीच समझाता हुआ था लेकिन एक बार फिर से दोनों देशों के बीच तनातानी पड़ गई है रूस ने एक बार फिर से दोनों देशों से शांती बनाये रखने की अपील की है तो वहीं डॉनेक्स में रूसी सेना ने बचा रखी है तबाही रूसी टैंक्स BMP2 ने डॉनेक्स में सब कुछ तबाह कर दिया है BMP2 टैंक पूरे शहर को खंडार बना रहा है पूरे डॉनेक्स में BMP2 टैंक ने कर रखा है कबजा ये तबाही रूस उस डॉनेक्स में मचा रहा है जहां उसके अपने लोग पिछले कई साल से विद्रोह का ज़ंडा बुलंद कर रहे थे यहां मौजूद रूसी लड़ाके यूकरेन के खिलाफ आवास बुलंद कर रहे थे लेकिन हैरानी इस बात की है कि रूस अपने इन लड़ाकों के बल पर भी डॉनेस पर कबजा नहीं कर पा रहा है और डॉनेस की गलियों में घुसकर रूसी सेना लोगों पर कहर बरपा रही है रूसी टैंक बीएंपी टू डॉनेस में सब कुछ तबाह करने पर आमाता है रूसी टैंक ताबर तोड़ फाइरिंग करते हुए पूरे शेहर को खंड़हर में तबदील कर रही है बताय जा रहा है कि रूस के यही बीएंपी टू टैंक डॉनेस के चप्पे चप्पे में तैनात कर दिये गए है तो दिन राद तबाही बरसा रहे है दूसरी तस्वीर यूकरेन के खारकीव से आई है जहार रियाईशी इलाके में रूस ने मिसाइल दागी हमले के बाद इलाके में हाहा कार मच गया रूस के हमले के बाद पूरे इलाके में काला धुआ फैल गया दोनेस की तरह रूस अभी तक खारकीव पर भी कब्जा नहीं जमा पाया है यही वजह है कि रूसी सेना इन शेहरों पर दिन रात हमले कर रही है